Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with a new understanding market behavior video. तो इस वीडियो में हम समझते हैं कि आज का पूरा मार्केट कैसा था, कैसे बिहेव किया और इससे हमें क्या सीखने मिलता है। देखो, जब भी मार्केट एक बहुत अच्छे ट्रेंड में आपको दिखता है ना, तो उस ट्रेंड के बाद एक पॉज मार्केट में ऑब्वियसली आता है और अगर इस ट्रेंड में बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है तो क्या होता है, मार्केट में एक फाइट होना शुरू हो जाता है। या बेसिकली देखो, ये डेली टाइम फ्रेम पे आपको एक बहुत बड़ी कैंडल दिख रही होंगी, लेकिन अब क्या होता है, बड़ा गैप अप हुआ है, बायर्स को बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ है, जिन लोगों ने शॉर्ट किया होगा उनको बहुत बड़ा लॉस हुआ है। तो अब बायर और सेलर की फाइट चलती है और ये बड़ा gap as a support act करता है। जो 15 मिनट का ओपनिंग है या फर्स्ट आवर की कैंडल, वो as a support and resistance act करता है। मार्केट अब क्या करता है, यहाँ पे बहुत एग्जॉस्टेड हो चुका होता है। अब यहाँ तो आइदर वो पॉज लेता है ताकि और पोजीशन बनते जाए और फिर न्यू मूव शुरू करता है, तो फिर लोअर लो हो गया या फिर हायर आए, वापस रैली करता है। तो आज इतना ऑब्वियस था कि मार्केट इतनी बड़ी रैली करने के बाद डेली टाइम फ्रेम पर देख सकते हो, फर्स्ट आवर भी जो है एक इनडिसीजन कैंडल बना था। अगर हम निफ्टी में देखेंगे ऊपर से रिजेक्शन, bank nifty में देखेंगे एक इनडिसीजन कैंडल। तो आज हाई चांस थे कि मार्केट आज पूरा रेंज बाउंड रहने वाला है और हमें support to resistance basically plan करना चाहिए। अब अगर इसको 15 मिनट्स पे आप देखोगे ना, तो सुबह सुबह हमारा मॉर्निंग ट्रैप स्ट्रेटेजी बना था, जिसका मैंने वीडियो डाल दिया। अब देखो, ये मॉर्निंग ट्रैप स्ट्रेटेजी बन के सेलर्स को यहाँ इन्वाइट किया गया और जैसे ही लोग सोचने लगे कि हाँ हो सकता है अब जाके गैप फिल करेगा, पुट खरीद लेता है एग्रेसिवली, मार्केट ने जाके उनका एसएल हंट कर दिया और एक डे हाई जो मार्केट का डे हाई था वहाँ पे जाके टच कर दिया। उसके बाद मार्केट जो है कंटिन्यूसली साइडवेज होना शुरू हो गया, कंटिन्यूसली साइडवेज होना शुरू किया। एंड अब हमारा जो ट्रेड प्लान था और क्यों था, मैं आपको थोड़ा लॉजिक समझाता हूँ। अब देखो, यहाँ पे बैक टू बैक 1 2 3, मतलब यहाँ पे गिरा पुल बैक, यहाँ इसके बाद से back to back red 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 red, और कहीं ना कहीं एक एक्सपेक्टेशंस था कि मार्केट यहाँ पे, क्योंकि ये सपोर्ट था, देखो अगर इस इसको हम एक्सटेंड करेंगे इस सपोर्ट को, एक ऐसा जोन बनाते हैं, तो ये ऐसा जोन था जहाँ पे कहीं ना कहीं लग रहा था कि मार्केट जो है एक फेक ब्रेकआउट टाइप दे रहा है और एक पुल बैक आना ज़रूरी है, उसके बिना मार्केट गिरना या ब्रेकडाउन देना बड़ा पॉसिबल नहीं है। तो हम एक यहाँ पे एक डबल टॉप जैसा पैटर्न हो सकता है, या हो सकता है सेलर्स को इस नेकलाइन पे इनवाइट करके उनका एसएल करके मार्केट गिर सकता है। तो मेरा क्या प्लान था कि एक छोटा सा हम लॉन्ग ट्रेड लेते हैं, ठीक है, इस ब्रेकडाउन पे छोटा सा लॉन्ग ट्रेड लेते हैं। अगर ग्रीन मार्केट बहुत ही रेंज बाउंड होता है तो हमें सपोर्ट से रेजिस्टेंस का ये तो टारगेट फिक्स मिल जाएगा, और हो सकता है फिर मार्केट यहाँ सस्टेन करके ब्रेकआउट दे दे, जो कि हो सकता है कल पॉसिबल है। तो ये प्लान से मैंने ये ट्रेड लॉन्ग किया था। अब यहाँ पर आपको मैं 1 मिनट पर दिखाता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हो अब हमारा ट्रेड कैसे इनिशिएट हुआ था। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई थी, मार्केट बहुत देर तक सस्टेन कर रहा था, रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ और यहाँ पे हमारी एंट्री ट्रिगर हुई। स्टॉप लॉस जो है काफ़ी छोटा था, इसमें आप देख सकते हो काफ़ी छोटा स्टॉप लॉस था। बेसिकली जो हमारा जोन है जहाँ से मार्केट रिजेक्शन ले रहा है, इसको हमें, इसके ऊपर हम सेफ थे, इसके ऊपर हमें ट्रेड प्लान करना था। तो अगर आप देखोगे यहाँ से मार्केट ने क्या किया, पहले एक अप मूव किया, उसके बाद काफ़ी देर तक सस्टेन किया और बाद में हायर हाई बनाते गया। बट इस ट्रेड में प्रॉब्लम था कि प्रीमियम्स काफ़ी लो बढ़े इस पॉइंट तक, बाद में यहाँ पे थोड़ा इंक्रीज हुआ और बाइंग काफ़ी स्लो आ रही थी। तो हमने एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ लगा लगा के रखा था। देखो अब जो रूल्स फॉलो करता है, जिन्होंने ट्रेलिंग ऐसे लगाया, आ, वो ट्रेंड लाइन के नीचे लगाते जा रहा था, वो लोग ग्रीन में निकले। कई लोग यहाँ पे मैंने लेवल्स दिए थे रेजिस्टेंस के, कुछ लोग वहाँ पे बुक करते जा रहे थे, कुछ लोगों का प्लान था कि यार ये सिक्स थ्री सिक्स जो कि डे हाई है यहाँ तक हमारा टारगेट होल्ड करे। बट ये कहीं ना कहीं जो एक मूव आया या ये जो कैंडल्स है, आप बोल सकते हो एक कोई तो बिग प्लेयर्स का एक एंट्री हुई होगी या बिग प्लेयर्स का एकदम यहाँ पे शॉर्ट हुआ होगा, जहाँ पे आप देख सकते हो कैंडल तीन मिनट में ही जो डेढ़ घंटे की रैली चल रही थी, दो घंटे की, तीन मिनट के कैंडल्स जो है पूरी रैली का कवर कर दिए थे और उसके बाद मार्केट एक वॉलेटाइल होते गया। अब अब देखो यहाँ पे पूरी साइडवेज था bank nifty में, तो देखने जैसा भी नहीं है, इतना bank nifty का मार्केट भी फ्लैट हो रखा था, राइट, इतना फ्लैट हो रखा था। अब कल क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अब अगर हम ये लोअर हाई मार्क करें तो अब कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, सारे सेम पैटर्न निफ्टी में भी, फिन निफ्टी में बन रहा है कि रेंज बाउंड थोड़ा हो, हो चुका है, लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी ट्रेंड लाइन भी फॉर्म हो रही है। और निफ्टी बैंक में देखो ये रेंज फॉर्म हो रहा है, निफ्टी फिफ्टी में भी ये रेंज फॉर्म हो रहा है। तो ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हमें वेट करना है इस रेंज का ब्रेक होने का। हो सकता है फिर निफ्टी एक्सपायरी हो, जो मॉर्निंग सेशन होता है वो इसी रेंज में मार्केट चलता जाए ताकि ऑप्शन सेलर सेंटर हो। कई बार ऐसे जब भी रैली हुई है डेली टाइम फ्रेम पे, बड़ी कैंडल बनी है, बड़ा गैप अप खुला है, तीन तीन दिन तक मार्केट इसी रेंज में ट्रैवल किए। रिसेंट की रैली हुई थी तो वहाँ पे भी मार्केट एक बड़ी रैली के बाद काफ़ी दिनों तक सस्टेन कर रहा था। तो हमारा प्लान यही रहेगा कल के लिए कि ये रेंज के बाहर मार्केट निकलने दे। देखिए कहाँ पे ट्रैप हो रहा है। हमारे पास ये सपोर्ट जोन है 18585 की, रेजिस्टेंस है 18636 का और ये ट्रेंड लाइन है निफ्टी फिफ्टी के लिए। फिर निफ्टी के लिए आप देखोगे ये सपोर्ट जोन है, ये पॉइंट यहाँ पे भी आप सपोर्ट जोन कंसिडर कर सकते हो। और उसके बाद ये जो ये लेवल्स है 19,500 एक राउंड नंबर है, साइकोलॉजिकल नंबर है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, रेजिस्टेंस है। तो लेवल्स बने। अब गैप अप खुलता है, गैप डाउन खुलता है, उस हिसाब से हमें थोड़ा आइडिया लेना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। बेसिकली हम अगर रेंज को भी ट्रेड करते हैं, सपोर्ट पे बाय करके रेजिस्टेंस पे टारगेट, बस हमारा दिन का जो खर्चा है वो निकल जाएगा, ये प्लान रहेगा। ऑल्सो आईबीजेड स्ट्रेटेजी सिर्फ दो दिन के लिए रहने वाली है, थर्टी फर्स्ट मई को ये खत्म हो जाएगी। सो, इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सेकंड चीज़, अगर जो भी लाइव स्ट्रीम पे गिव अवे होते हैं उन गिव अवे में आपको पार्टिसिपेट करना है। डिस्क्रिप्शन में आपको धन और Delta Exchange का लिंक मिलेगा, उससे अकाउंट ओपन करो, ट्रेड करो, ताकि आप प्रीमियम चैनल हो गया, कैश प्राइज हो गया या कोर्सेज हो गए, वो गिव अवे में आप जीत सको। Thank you so much, मिलता हूँ कल स्ट्रीम पे।